दो हजार रुपे के नए नोट को लेकर सरकार ने लोकसभा में बड़ी जानकारी दी है। भाने की कोशिश कर रहे हैं। प्यास की मांग और आपूर्ती में लगतार बढ़ते अंतर की वज़े से खुद्रा बाजार की कीमतों में उतार चड़ाफ पर काबू पाने के लिए सरकार ने प्यास का बफर स्टॉक बढ़ा कर दोगुना करने का फैसला किया है। केंद्री उभुकता मामले मंतराले की सर्चव लीना नंदन ने बताया कि महांगाई जैसे विशे को लेकर सरकार बहुत सम्मेदन शीन है। महराष्ट में कोरुना के मामलों में लगतार वद्धी के बाद प्रदेश सरकार ने वहां से आने वाले लोगों को साथ दिन क्वारिंटाइन करने के निर्देश चारी किये हैं हवाई जहास से यहां आने वाले लोगों को 48 घंटे पहले COVID-19 की जांच करवाना जरूरी है। सयुक्त राष्ट मानव अधिकार परिशत के रिपोर्ट के मताबिक में आनमार में एक फरवरी को हुए सैन्य तक्ता पलट के बाद से जारी हिंसा में अब तक कम से कम 138 प्रदर्शनकारी मारे गए हैं। भारत और इंग्लाइन के बीच टी-20 सीरीज के आकरी तीन मैचों में दर्शकों की एंट्री नहीं होगी। कोरोना के बढ़ते मामलों के चलते गुजरात क्रिकेट असोसियेशन ने ये फैसला लिया है जिसके तैट 16, 18 और 20 मार्च को एहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में होने बाली तीनों मैचों में दर्शक नहीं आ सतेंगे। देश में पैट्रोल और डीजल की कीमते भले ही 27 परवड़ी से ना बदली हो लेकिन ये अभी भी अपने सर्वकालिक उच्छ स्तर पर है हाला कि चुनावी माहोल में एक गरफ ये सरकार के लिए राहत की बात है। सुमवार को लोक सभा में सरकार ने माना कि पैट्रोल डीजल से उसकी अच्छी खासी कमाई हो रही है। पिछले दो सालों में 2000 रुपे के एक भी नोच की चपाई नहीं हुई है जबकि इसकी संख्या में लगातार कमी आई है। 2000 रुपे के नोचों के आखरी चपाई अप्राल 2019 में हुई थी। वितिराजमंत्री अन्वराग छाकुर ने सुमवार को लोक सभा में इसकी जानकारी थी। केंद्र ने आटो शेत्र के लिए उतपादन और खपत आधारत विशेश प्रोटसाहन योजना पर काम तेज़ कर दिया है। वेंकच चालम ने बताया कि हर्ताल से देश भर में करी दो करोड चेट का क्लियरेंस नहीं हो सका। सकता की दूसरे कारुपारी दिन शेयर बाजार बड़त पर खुला। पॉंबे स्टॉक एक्स्चेंज का प्रमुक सूचकांक सेंसेक्स दो सो तेरा दशमलव तीन चार अंक की बड़त के साथ पचास जार चैसो आट दशमलव चार दो के सतर पर खुला। वहीं नैशनल स्टॉक एक्स्चेंज का निफ्टी सरसट दशमलव शेयर शूनिय अंक की तेजी के साथ 14,996 दशमलव एक शूनिय के सतर पर खुला। केंद्रे वित्र राजमंद्री अनराप ठाकुर ने सुमवार को कहा कि भारते जीवन वीमा निगम के प्रस्तावित आईपियों से किसी भी कर्मचारी की नौकरी नहीं जाएगी और इस कदम से LIC और निवेश को दोनों को फायदा होगा। देश और नेपाल के कई कॉलेजों में मैजिकल में पीजी में एडमिशन के नाम पर ठगी करने वाले गिरों का रीवा पुलस ने भाणा फोड किया है। गिरों ने दिल्ली के बाली नगर में बकायदा ओफिस पूल रखा था और उपी अंबीबियस कर्चोके छात्रों को पीजी में एडमिशन का छांसा देते थे। जम्मु कश्मीर के शोपिया के रावर पोरा इलाके में तीम दिन से चल रहे एंकाउंटर में सुरक्षा बलोने सोंवार को जैशे मोहमत के कमांडर सज्जाद अफगानी को जेर कर दिया सुरक्षा बलोने 13 मार्च को शुरू है ऑपरेशन के दूसरे दिन यान रविवार क भी एक आतंती को मार गिराया था सेना भरती घोटाले में सोंवार को बड़ी कारवाही हुई है केंद्रे जांच ब्यूरोनी देश भर में करीब 30 जगे शापे मारी की है साथी मामले से जुड़े 17 आर्मी ओफिसर्स के खिलाफ अफ़यार भी दर्च की है इनमें लेफटिनेंज कर्णल मेजर नायब सुबिदार और सिपाही रैंक के आर्मी ओफिसर्स शामिल है दर्द बेबसी दहशत हैवानियत और दरंदगी की हदे पार करने वाली ये वारदात सिस्टम की खोकली परतों को भी उखेडने वाली है कोटा की 15 साल की बच्ची को जहलावार ले जाकर 9 दिनों तक 18 से ज़्यादा दरंदों ने अनि गिनत बार दुष कर्म किया जब वो दर्द से करहाती तो उसे नशा दे दिया जाता मदप्रदेश के जबदपुर हाई कोट ने सोमवार को बेटियूं के हक में एहम फैसला सुनाया है हाई कोट ने कहा कि शादी सुदा बेटी भी अनुकमपन युप्ति पानिक की हगदार है आदेश में कोट ने साफ किया है कि किसी सरकारी कर्मचारी की मौत के बाद उसके आश्रितों में बेरोजकार बेटा ना हो तो बेटी भी आविदन कर सकती है बिहार के विकेट्ट कीपर बल्लेबाज इशान किशन ने रविवार को इंटरनाशनल क्रिक्रेट में डेब्यू किया उन्होंने इंगलाइन के खिलाफ बत्रेस बॉल पर 56 रन की तावर तोल पारी खेल कर टीम इंडिया को साथ विकेट्ट से जिताया ग्रह मंत्रिया मेश्राप अश्रिम बंगाल और रसम के दो दिन के दोरे पर हैं सुमबार को उन्होंने बंगाल से अपने चुनावी अध्यान की शिर्वात की रानी बंद में उन्होंने कहा कि आज मत मुड़ा लेच हो गया क्योंकि मेरा हेलिकॉप्टर खराब हो गया था लेकिन मैं ये नहीं कहूँगा कि इसमें किसी की साज़श थी दिल्ली की साकित कोटने सुमबार को इंजियन मुजाहिदीन क्या तंकी आरिस्थान को मौत की सिज़ा सुनाई है कोटने से रेरेस्ट आफ दर रेर केस माना है आरिस्थान को दिल्ली में 2008 में हुए बाटला हाउस अंकाउंटर से जुड़े एक मामले में आत्मार्च को दूशी करार दिया था राजस्थान में पिछले साल जुलाई में सचन पालत खेमे की बगावत के समय फोन चेप करने की बाद सरकार ने मान ली है सरकार ने विधान सभा में पूछे गए सवाल के जवाब में कहा कि सक्षम स्तर से मन्जूरी लेकर फोन टेप किये जाते हैं नवंबर 2020 तक फोन टेप के सभी मामलों के मुखी सचवस्तर पर दियुक्षा भी पासी वग पढ़ाई में कमजोर होने की वज़े से डॉक्टर नहीं बन सका तो उसने मुन्ना बाई, MBBS, मूवी देखी और निकल गया डॉक्टर बनने फरजी ज्वाइनिंग लेजन के आधार पर मैं 2019 में अंबा अस्पताल में नौकरी ज्वाइन कर ली पद्मभूशन से सम्मानित चुत्रकार लक्षमन पाई का रविवार को गुवा में उनके आवास पर निधन हो गया पाई तुन चैन्वी वर्ष के थे, उनके निधन पर गुवा के मुख्यमंत्री प्रमोट सावंत ने शूप जटाया है उन्होंने ट्विच्ट कर कहा गुवा के जाने मानिक अलाकार पद्मभूशन लक्षमन पाई के निधन से बहुत दुख हुआ भारते टीम के स्टार्ट तेज के इनपास जस्प्रीग गुमरा ने स्पोर्टस एंकर संजना गणेशन के साथ शाधी रचाली है जस्प्रीग गुमरा ने खुट विटकर्स की जानतारी सोशल मेजिया पर दी है कुरोना वारस के कारण करतिबंदों को देखते हुए गुमरा के परिवार की कुछ लोग ही इसमें शामिल हुए है भारत और इंग्लैंड के बीच पाच मैचों के टी-20 सीरीज का तीसरा मुकावला बंगलबार को एहमदाबाद के नरेंद रमोदी स्टेडियम में खेला जाएगा दोनों ही टीमें फिलाल सीरीज में एक-एक की बराबरी पर है जो मैचों के डिलिवरी बॉई और बंगलूरू की महिला कस्टमर के बीच मार पीच के मामले में नया मोड़ाया है और अब लड़की हितेशा चंदराणी के खिलाफ अफ़ायार दर्च की गई है इससे पहले हितेशा पर कतित रूप से हमला करने के आरूप में डिलिवरी बॉई कामराज के खिलाफ शिकार दर्च की गई थी ट्रिकेट जगत के सबसे बहतरी इंग कप्तानों में से एक महिंडर सिंग धोनी आज कल इंडियन प्रीमियर लीग के चौदवे सीजन के लिए चैन्ड़ाई में च्रैनिंग कर रहे हैं लेकिन इस समय धोनी अपने नए अफ़तारों के चलते काफी चर्चा में है एंगलाइन की कप्तान आयन मोरगन ने कहा कि हम धिमी विक्टों पर नहीं खेलते हैं इन पर जितना ज्यादा खेलेंगे उतना ही फायदा होगा इस साल के आखर में भारत में वोने बाले थी 22 को तब से पहले इन विचों पर खेलने से मदद मिलेगी